हेलो एवरीवन, मैं हूं Kirron Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये एट्थ मार्च से लेकर थर्टीन्थ मार्च तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of swords and love begins. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर या फिर इन जनरल भी एक अनफेयर एनर्जीज़ या किसी लेवल पे किसी तरीके का इनजस्टिस आप महसूस कर रहे हैं। हालांकि देखिए ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ा कोई मसला, बहुत बड़ा इशू नहीं होगा, लेकिन फिर भी बहुत ग्रेट एनर्जीज़ में आप रहते हुए नहीं दिख रहे हैं। और देखिए इन अनफेयर एनर्जीज़ या फिर इस इनजस्टिस के सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जो आप डिज़र्व करते हैं वो आपको नहीं मिल रहा है, या फिर जितना एफर्ट, जितनी मेहनत किसी चीज़ के लिए या फिर इन जनरल भी आप करते हैं उस हिसाब से आपको रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं या नहीं इस वीक मिल रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि you know किसी चीज़ को लेकर आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी और इस वीक एक पॉजिटिव आउटकम, एक पॉजिटिव रिजल्ट आप एक्सपेक्ट कर रहे थे वो आपको नहीं मिल रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, या फिर कोई ख़ास इंसान है जिनसे आपको बहुत उम्मीदें थी, बहुत एक्सपेक्टेशंस थी और उनकी तरफ से वैसा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी जो चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं इस इनजस्टिस, इस अनफेयर एनर्जीज़ के। और देखिए डीपर लेवल के लिए लव बिगिंस का कार्ड कहता है कि या तो एक नई शुरुआत आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रही है जो एक हैप्पीनेस, एक जॉय भी लेकर आ रही है, लेकिन साथ ही साथ एक इनजस्टिस भी आप महसूस कर रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं और कहीं आपको एक स्मूथ गोइंग नहीं मिल रही है या फिर आप उस तरीके से नई बिगनिंग को नहीं कर पा रहे हैं जिसकी वजह से अगेन एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। तो देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए ten of wands and temptation के कार्ड्स हैं। देखिए दोनों ही कार्ड्स स्ट्रेस टेंशन की बात करते हैं, प्रेशर की बात करते हैं। डेविल का कार्ड बहुत एक ऑब्सेसिव एनर्जीज़ की, पॉजिटिव एनर्जीज़ की बात करता है और टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या बहुत सारी चीज़ें अपने ऊपर लेने की बात करता है। और देखिए जाहिर सी बात है, जब हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं तो हम परेशान तो होते ही हैं। तो देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई चीज़ है जिसको आप अचीव करना चाहते हैं और बहुत ज़्यादा आप you know उसी के लिए ऑब्सेसिव हो रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई हर हाल में आपको ये चीज़ तो चाहिए ही चाहिए है। आप एंड रिजल्ट से बहुत ज़्यादा अटैच हो रहे हैं। तो देखिए बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है Pisces कि थोड़ी सी आप अपनी अटैचमेंट कम करें, क्योंकि होता क्या है ना, जब हम बहुत ऑब्सेसिव हो जाते हैं या फिर आउटकम के साथ बहुत अटैच हो जाते हैं तो हम अपने ट्रू पोटेंशियल को उस तरीके से नहीं यूटिलाइज़ कर पाते हैं, हम अपनी कैपेबिलिटीज़ को अगेन मैं कहूँगी नहीं यूटिलाइज़ कर पाते हैं और इसी वजह से हम अपने गोल, अपने मकसद से और परे हो जाते हैं और दूर हो जाते हैं और इस चीज़ को हम रियलाइज़ नहीं कर पाते हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। तो देखिए गीता में भी लिखा हुआ है, कर्म करे जा फल की इच्छा ना कर। तो इन एनर्जीज़ में आपने रहना है या फिर इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है और जितना आप कर सकते हैं उतना ही आप करें। बियॉन्ड द पॉइंट आप अपने आप को एग्जॉस्ट ना करें। बियॉन्ड द पॉइंट अगेन मैं कहूँगी आप रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को अपने ऊपर ना लें, आप इतना काम ना करें जितना आप नहीं कर सकते हैं। क्योंकि देखिए जब भी टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आता है हम यही कहते हैं you should learn to say no gracefully. आपको बहुत ही प्यार से लोगों को ना कहना आना चाहिए। तो देखिए इस चीज़ का भी ख्याल आप इस वीक ज़रूर रखें और अगर ऐसा आप कर पाएंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेटर कर पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए लीड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी आप चाहते हैं, यानी कि जो भी आपका गोल है, मकसद है, उसको डेफिनेटली आप अचीव कर पाएंगे अगर आप बहुत ही कॉन्फिडेंटली, बहुत ही असर्टिवली उसी डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव लेंगे। अगर आप अगेन मैं कहूँगी कि बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ हर चीज़ को डील करेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।